नमस्कार दोस्तों मैं आशीश पुनी आपका स्वाद करता हूँ आपने चैनल में आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे नोफैप मॉंक मोड क्या होता है जैसे की इसके नाम के अंदरे लिखा हुआ है मॉंक मोड तो मॉंक सादू संतों की तरह जीवन प्यतीत करने को basically मॉंक बोलते हैं आपने बुद्धिस्ट मॉंक देखे होंगे वो रेड कलर के कपड़े को पहन के पूमते हैं और शान्त रहते हैं मेडिटेट करते हैं चैन्टिंग करते हैं ब्रीडिंग करते हैं और जो उनकी practices होती हैं बुद्धिस्ट की वो करते हैं या फिर आपने हिंदू के सादू संतों को देखा हुआ वो अपनी माला जाप करते रहते हैं वो दुनियादारी से उनका कोई खास मतलब नहीं होता है वो दुनियादारी से दूर और अपनी भक्ती में खुद को जानने के पीछे वो कारेरत रहते हैं या खुद को जान रहे होते हैं या फिर वो परमात्मा का प्रजन कर रहे होते हैं तो उनकी life के अंदर कोई फाल्तू चीज़ां नहीं होती है उनको सिर्फ अपने से मतलब होता है अपनी आदमा को जानने से मतलब होता है तो उसकी तरह अगर आप जीवन व्यतीत करेंगे एक भीने के लिए तो उन गलत हैबिट्स को हम एकदम से नहीं छोड़ सकते हैं उनको छोड़ सकते हैं जब हमारे पास कोई दूसरी हैबिट्स होने सबस्टिट्टीट करना पड़ेगा तो जो पुरानी हैबिट्स हैं उनको हम नई हैबिट्स के साथ रिपलेस कर देंगे दर सटन रूस तो इट रूल नमबर वन नो सोशल मीडिया, टीवी, गेम्स, और यूट्यूब बैसिकली जीरो स्प्रीट ताइम रूल नमबर टू एक्ससाइज एक्सटी मिनट्स जिम जा सकते हैं, योगा कर सकते हैं हाई इंटेंसिटी ट्रेनिंग कर सकते हैं रूनिंग कर सकते हैं बैसिकली पसीना पहना चाहिए रूल नमबर त्री नो अलकोहॉल और ड्रॉग्स basically zero intoxication rule number four meditate at least for 60 minutes 20 minute कर सकते हैं दिन के अंदर total 60 minutes total होना चाहिए 10-10 minutes बैट सकते हैं 20-20 minutes बैट सकते हैं आपको ज़सा खीक लगे rule number five no porn or triggering content या फिर ऐसी कोई चीज जो आपको trigger करती है या फिर ऐसी कोई तरिश्य जो आपको trigger करते हैं stay away from all those things rule number six eat healthy raw foods काईये fruits काईये vegetables काईये dry fruits काईये या फिर boiled food काईये that's it try this for at least 30 days and see the difference for yourself पसंद आईये तो इसे like करें share करें चैनल को subscribe करें और bell icon तबाना मत ननेवाद